मस्कार दोस्तों तो पेटीम के रिगार्डिंग दो बड़ी खबरे आई हैं बहुत जरुरी खबरे हैं आज के दिन की एक तो अशनीर ग्रोवर जिनको आपने देखा होगा है आज शार्क टैंक पे उन्होंने कुछ स्टेट्मेंट दिया है और एक बहुत दो बड़े फर्म ह वो बहुत जरुरी है जानना एक तो 100% राइट रहा है उसके case में आज तक तो तोनों को देख लेते हैं दोनों न्यूज को एक बार के लिए और क्या यह माइने रखती है दोनों न्यूज यह भी बहुत जरुरी है देखे ऐनीर ग्रोवर को आपने देखा होगा शार्क टै खुद की कंपनी से निकाल लेंगी नो बता चुकी है जिसके पर खुद इंक्वाइरी चल रही हो उतकी बात पर कितना विश्वाश किया जा सकता है एक बहुत बड़ी बात है वो बेशक पेटियम में मतलब अगर उन्हें कुछ वहाँ से पैसा मिलेगा तो किसी और कंपनी में तो इंवेस्ट करेंगे और उबिसली बात है वो महां से कुछ हजार करोड के करीब की डिमांड करेंगे अगर उन्हें कुछ मिल जाता है कுक्ति ने पेटियम में इनवेस्ट करना चाहते है या उन्ने पेटियम की शेर खरिदने का सोच रगा हूँ को Katie English Subscribe में इंवेस्ट किया हुआ हो तो कुछ भी हो सकता है दूसरा मेक्वैरी कह रहा है कि 400 प्राइस होगाま मेक्वैरी ने तीन बार रेटिंग दी थी तीन बार डाउंगेट क्या था इसको और तीनों बार वही प्राइस पर पहुंचा है आज तक मैक्योरी ने सबसे पहले साड़े बारा सो बोला था पहुंचा, 600 बोला था पहुंचा, और अब साड़े 400 बोल रहा है बठा मॉर्गन स्टेल्ली अभी चाहरा है कि इसका प्राइस साड़े 800 से उपर होना चाहिए तो बहुत डिफरेंट है मैक्योरी 100% राइड राइ